नमस्कार दोस्तों, स्टडी विथ rajesh मौर्य के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम आप सबके लिए लेकर आए हैं fundamental of soil science, यानी soil science के हमारा इंट्रोडक्शन ऑफ soil science से संबंधित कुछ क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। यानी आज हम देखेंगे आप सबके जैसे होता है soil science की परिभाषा क्या होती है, डिफिनीशन ऑफ soil science किस भाषा का शब्द है, या इसके अंतर्गत कुछ क्वेश्चन आप सबके लिए लेकर आए हैं जो हमारे फर्स्ट सेमेस्टर के Agriculture के स्टूडेंट होते हैं, तो उनके लिए हम कोशिश करेंगे Agriculture के जैसे एग्रोनॉमी हो गया, हॉर्टिकल्चर हो गया, soil science, इसके जो हम वीडियो आप सबको धीरे धीरे प्रोवाइड कराएँगे। हमारा आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे इस यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए और ज़रूर ये बताइए कि आप सबको ये लेक्चर कैसा लगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं soil science, यानी जिसे हम बोलते हैं हिंदी में मृदा विज्ञान। क्या बोला जाता है soil science को? मृदा विज्ञान। अब आ जाता है definition of soil science. Soil science की परिभाषा क्या होती है, क्या डिफिनीशन ऑफ soil science, मृदा विज्ञान की परिभाषा। तो the, the soil is a dynamic natural body. The soil is a dynamic natural body having three dimensional structure which are composed of mineral and organic matter या organic materials as या सॉरी एज वेल एज क्या हो जाए as well as living form in which plant grow. यानी the soil is a dynamic natural body having three dimensional structure which are composed of minerals and organic materials as well as living, living forms in which plant grow. यानी सॉइल मृदा जो होता है, एक सॉइल की इसकी परिभाषा, सॉइल एक जो होता है गतिशील प्राकृतिक अंग है। क्या है? सॉइल इज ए डायनेमिक मतलब गतिशील, नेचुरल मतलब प्राकृतिक और बॉडी मतलब अंग है। सॉइल एक गतिशील प्राकृतिक अंग है, हैविंग थ्री डायमेंशनल, इसके तीन आकार होते हैं। हैविंग मतलब इसके अंतर्गत थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर मतलब इसके तीन आकार होते हैं। अब तीन आकार जैसे हमारा क्या होता है, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। तो क्या अगर हम सॉइल को देखेंगे मृदा को, तो इसके तीन आकार होते हैं, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। इसके तीन आकार होते हैं, which are composed, और यह बना होता है मिनरल्स मतलब खनिज से, ऑर्गेनिक मटेरियल्स मतलब कार्बनिक पदार्थ होता है, एज वेल एज और साथ में लिविंग मतलब जीवित फॉर्म में होता है। क्या होता है? लिविंग फॉर्म, जीवित रूप में होता है। इन व्हिच प्लांट ग्रो, जिसमें पौधों को उगाते हैं। तो इसकी परिभाषा यही है कि मृदा जो होता है पौधों को, मृदा जो होता है एक गतिशील प्राकृतिक अंग होता है जो तीन प्रकार की संरचना, जिसके अंतर्गत तीन प्रकार की संरचना आती है, जो बना होता है और जो बना होता है खनिज पदार्थ, कार्बनिक पदार्थ और जीवित रूप में, एज वेल लिविंग फॉर्म में जीवित रूप में होता है, जिसमें पौधों को उगाते हैं। तो ये समझ लेना कि सॉइल की परिभाषा क्या होती है। मृदा जो होता है, मृदा जो होता है गतिशील प्राकृतिक अंग होता है। क्या होता है? सॉइल जो होता है गतिशील प्राकृतिक अंग होता है, जो तीन प्रकार की संरचनाओं से बना होता है। तीन प्रकार की संरचनाएं जिसमें पाई जाती है और यह खनिज और कार्बनिक पदार्थों से मिलकर बना होता है, जिसमें हम पौधों को उगाते हैं। तो यह हो गया हमारा soil science की परिभाषा। अब आ जाता है सॉइल किस भाषा का शब्द है? तो soil is a Latin word. किस भाषा का शब्द है? लैटिन। और लैटिन भाषा के किस शब्द से बना? सोलम। ये ध्यान रखना, soil is a Latin word. अब सोलम यानी ये किससे बना होता है? लैटिन भाषा के सोलम से बना होता है। अब सोलम का मतलब क्या होता है? मीन्स या मतलब फ्लोर मतलब फर्श होता है या जो ग्राउंड होता है। क्या होता है? फ्लोर या फर्श या ग्राउंड होता है। तो इसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ये बन सकते हैं कि सॉइल किस भाषा का शब्द है? लैटिन भाषा के, लैटिन भाषा के किस शब्द से बना? सोलम। किससे बना हो जाएगा? सोलम। अब सोलम का मतलब क्या होता है? फ्लोर या फर्श होता है। अब अगला क्वेश्चन आता है फादर ऑफ soil science, मृदा विज्ञान के जनक। फादर ऑफ soil science या मृदा विज्ञान के जनक हम किसे कहते हैं? डाकुचेव का बोला जाता है। किसे? डाकुचेव को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है give the factor of soil formation, यानी मृदा के बनने के कारक को किसने बताया था? मृदा के बनने के कारक को किसने बताया था, किसने दिया था? तो डाकुचेव ने बताया था। किसने? Dokuchaev. Factor of soil formation, मृदा के बनने का कारक जो होता है उसको किसने बताया था? डाकुचेव ने। तो factor of soil formation is given, factor of soil formation को किसने दिया था? डाकुचेव ने दिया था। अब हम देख लेते हैं इडेफोलॉजी क्या होता है। इडेफोलॉजी जो हमारे मृदा से संबंधित है। It is the study of various property of soil in relation to growth, nutrition and yield of crops. यानी it, it is the study of, मतलब इसके अंतर्गत हम अध्ययन करते हैं वेरियस प्रॉपर्टी ऑफ सॉइल, मृदा के विभिन्न गुणों और उससे संबंधित, इसके अंतर्गत मृदा के विभिन्न गुणों के बारे में अध्ययन करते हैं। ऑफ सॉइल इन रिलेशन और मृदा से संबंधित टू ग्रोथ मतलब उसकी वृद्धि, न्यूट्रिशन तत्व एंड यील्ड ऑफ क्रॉप्स और फसलों के उपज। तो इडेफोलॉजी में क्या हो जाएगा, हम इसके अंतर्गत इडेफोलॉजी के अंतर्गत मृदा के विभिन्न प्रकार के गुणों का और उनसे संबंधित वृद्धि तत्व और फसलों के उत्पादन के अंतर्गत जो हम अध्ययन करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, इडेफोलॉजी कहते हैं। तो इसकी हमें परिभाषा पता होना चाहिए <clears throat> कि इडेफोलॉजी होता क्या है। The study of various property of soil in relation to growth, nutrition and yield of crops is called edaphology.
अब आ जाता है इडेफोलॉजी किस भाषा का शब्द है, which word of edaphology, यानी इडेफोलॉजी किस भाषा का शब्द, ग्रीक भाषा का, किसका हो जाएगा, ग्रीक वर्ड से या ग्रीक भाषा का शब्द हो जाएगा। अब इडेफोलॉजी को हम दो भागों में हमने डिवाइड किया, इडेफोज प्लस लॉगस। तो इडेफोज मतलब सॉइल हो जाएगा और लॉगस मतलब डिस्कोर्स, मतलब <clears throat> सॉइल के अंतर्गत जो हम अध्ययन करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, इडेफोलॉजी कहते हैं। किस भाषा का शब्द है <clears throat> तो ग्रीक भाषा का शब्द हो जाएगा। आगे हम देखते हैं अकॉर्डिंग टू इडेफोलॉजी, इडेफोलॉजी के अनुसार soil is natural habitat for plant, यानी इडेफोलॉजी के अनुसार मृदा को क्या कहते हैं, अकॉर्डिंग टू इडेफोलॉजी मतलब इडेफोलॉजी के अनुसार soil is a natural habitat for plant, मृदा जो होता है पौधों का प्राकृतिक आवास होता है, नेचुरल मतलब प्राकृतिक, हैबिटेट मतलब आवास फॉर प्लांट, मृदा जो होता है पौधों को प्राकृतिक, पौधों का प्राकृतिक आवास होता है। तो ये ध्यान रखना, according to edaphology soil is a natural habitat for plant, edaphology के अनुसार मृदा जो होता है पौधों का प्राकृतिक आवास होता है। और हम देखते हैं अब दूसरा आ जाता है पैडोलॉजी। क्या देखते हैं, pedology. The study of origin, classification and description of soil is known as pedology. अब पैडोलॉजी को इसे हम क्या होता है, द स्टडी ऑफ ओरिजिन यानी <clears throat> मृदा के, यानी द स्टडी ऑफ ओरिजिन उसके उत्पत्ति का क्लासिफिकेशन मतलब वर्गीकरण एंड डिस्क्रिप्शन मतलब वितरण ऑफ सॉइल, मृदा से संबंधित उसके उत्पत्ति, वर्गीकरण और उसके वितरण से संबंधित उसके बारे में जो अध्ययन करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, पैडोलॉजी कहते हैं। मृदा के उत्पत्ति, वर्गीकरण और उसके वितरण के अंतर्गत जो हम अध्ययन करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, सॉइल या सॉरी पैडोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं, पैडोलॉजी कहते हैं। तो ये ध्यान रखना, the study of origin, classification and description of soil is known as pedology. मृदा के उत्पत्ति, वर्गीकरण और उसके वितरण के संबंध में जो हम अध्ययन करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, पैडोलॉजी कहते हैं। अब आगे देखते हैं पैडोलॉजी किस भाषा का शब्द है, तो ग्रीक वर्ड, किस भाषा का शब्द हो जाएगा, ग्रीक भाषा का शब्द हो जाएगा। अब पैडोलॉजी को हम दो भागों में बांटेंगे, पेडोन प्लस लॉगस। पेडोन मतलब सॉइल हो जाएगा, लॉगस मतलब अध्ययन करते हैं, तो सॉइल के बारे में अध्ययन करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, पैडोलॉजी कहते हैं। अब आ जाता है फादर ऑफ पैडोलॉजी। पैडोलॉजी के पिता हम किससे कहते हैं, बीबी डाकूचेव को कहा जाता है। किससे, बीबी डाकूचेव को कहा जाता है। अब अकॉर्डिंग टू पैडोलॉजी, पैडोलॉजी के अनुसार क्या होता है, soil is a natural body, यानी पैडोलॉजी के अनुसार हम मृदा को क्या कह सकते हैं, पैडोलॉजी के अनुसार मृदा को क्या परिभाषित किया गया है, तो पैडोलॉजी के अनुसार मृदा जो होता है एक प्राकृतिक अंग है। Soil is a natural habitat, habit, soil, sorry, soil is a natural body.
मृदा जो है पौधों का प्राकृतिक अंग है। तो ये आप सबको हम धीरे धीरे लेक्चर नोट्स बना रहे हैं, उसके बाद इसको हम पीडीएफ के रूप में भी आप सबको उपलब्ध कराते रहेंगे। जो भी लेक्चर हम प्रोवाइड कराएंगे उसका भी पीडीएफ जो नोट्स हमारे पास रहेगा उसको भी आप सबको हम जरूर प्रोवाइड कराएंगे। तो जितने भी बच्चे Agriculture की पढ़ाई कर रहे हैं, अगर वो किसी कंपटीशन एमएससी एजी या Agriculture की अगर तैयारी कर रहे हैं, तो आप हमारे ज़रूर इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। और ये बताइए कि हमारा ये आप सबको लेक्चर कैसा लग रहा। और एक जानकारी आप सबको ये बता दे रहे हैं कि जितने भी बच्चे फर्स्ट सेमेस्टर में Bsc Agriculture के बच्चे हैं, तो जो फर्स्ट सेमेस्टर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं जैसे fundamental of horticulture, fundamental of agronomy, fundamental of soil science, और ये समझ लीजिए कि उनके जो इंटरमीडिएट के कुछ क्वेश्चन जरूर जो हमारे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होते हैं उनसे जरूर मैच करते हैं। बोटेनिकल है, फैमिली, ओरिजिन प्लेस, बीज दर या वैरायटी, ये सब जरूर पूछा जाता है, या फल का प्रकार या एडिबल पार्ट। तो ये जरूर आप ध्यान लीजिए, इंटरमीडिएट के जो भी बच्चे यानी किताब उनके पास होगा तो जरूर उसको आप एक बार जरूर देखिए, क्योंकि आप सबके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो बनाए जाते हैं चाहे मिड हो जाएगा किसी में, तो उससे जरूर वो मैच करते हैं। तो इसको आप जरूर ध्यान रखिए यानी पेपर देने से पहले, क्योंकि इससे आपके काफ़ी क्वेश्चन मैच कर सकते हैं। और हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर आप शेयर करिए अपने दोस्तों तक। और आप सबको ये लेक्चर कैसा लगा जरूर ये बताइएगा। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, धन्यवाद।